सर एलेक्स की एक कोट थी कि United सबसे ज़्यादा रोमांटिक क्लब है, लेकिन इसके साथ साथ सर एलेक्स ये बताना भूल गए थे कि United में चुतियापे करने वाले भी बहुत लोग हैं। रूनी को मैं इतना आइडलाइज करता हूँ, रूनी को मैं इतना ज़्यादा मानता हूँ, Rooney and Ronaldo are the you know two idols in my life. लेकिन भाई रूनी ने कल क्या क्या हग्गा मचाया है अपने उसमें इंटरव्यू में, saying that Glazers are the perfect owners for Manchester United and Glazers ने हर मैनेजर को बैक किया है, Glazers ने हर मैनेजर के लिए वो वो प्लेयर्स ला के दिए जो जो वो चाहते थे। और चलो रूनी वाला केस तो अलग है, greenwood की अलग ही ट्रेजेक्ट्री पे पूरी स्टोरी लाइन चल रही है। एकता कपूर के सीरियल्स की जो स्टोरी लाइन है ना वो बीट हो जाए United में जो हंगामे होते हैं, United में जो डेली स्टोरी लाइन चलती है। लेकिन चलो उन सारे टॉपिक्स पर तो हम डिस्कस करेंगे ही करेंगे। पर सबसे पहले huge shout out to OneFootball application for sponsoring this video. अगर आप भी मेरी तरह पूरे दिन फुटबॉल को चाटना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, अगर आप भी देखना चाहते हैं अपने फेवरेट फुटबॉल क्लब के बारे में न्यूज़ या फिर अपने फेवरेट फुटबॉल प्लेयर के बारे में न्यूज़, तो kindly download OneFootball application from the given link in description. जाओ, क्लिक करो, डाउनलोड करो, फ्री में मज़ा उठाओ इस ब्रिलियंट फुटबॉलिंग ऐप का। तो कल रूनी का इंटरव्यू चल रहा था, अभी सबको पता है भाई वो डीसी अटलांटा के मैनेजर बने हुए हैं, तो यूएस में ही बैठे हुए हैं। एंड Glazers का भाई, Glazers तो है ही यूएस के। तो रूनी से पूछा गया what do you think about the ownership change at Manchester United, क्योंकि बहुत गर्मा गर्मी का माहौल है, फैन बेस तो चाहता है कि नए ओनर्स आएँ एंड कतर को फेवर किया जा रहा है और ऐसा है वैसा है। तो यहाँ पर रूनी बोलते हैं कि yes I understand the outrage in Manchester United fan base, लेकिन Glazers are really ambitious owners, Glazers have always backed the managers. अच्छा, the same Rooney was about to leave Manchester United in 2010 and he was about to join Chelsea at that time because he thought that club is not ambitious enough. अब ये जो दोगलेपन वाली हरकत की है कल रूनी ने, देखो I I love him, I love him to bits. मैं दो प्लेयर्स को सबसे ज़्यादा मानता हूँ, रोनाल्डो और रूनी को, लेकिन अगर आप ऐसे बोलोगे यार, और आपको पता है जैसे मैंने रोनाल्डो के बारे में बोला था, you shouldn't have cross the line and you know went after ten Hag. Same आप ये चीज़ नहीं कर सकते क्योंकि आपने अपने टाइम पर छोड़ने का मन बनाया था because of the lack of interest from the owners. Club में वो पैसा इंजेक्ट नहीं करे थे, उन्होंने रोनाल्डो को भेजा था, उन्होंने टेवेज को भेज दिया था और वो कोई अच्छा प्लेयर लेकर नहीं आ रहे थे। तो ये कहाँ का मतलब सेंस वाली बात हुई। एंड रूनी सेइंग कि हाँ मैं समझ सकता हूँ कि क्यों फैन बेस इतना ज़्यादा अभी परेशान है because of the ownership. देखो ना oldtrafford पे कुछ इंजेक्ट किया गया है पैसा रीडेवलपमेंट प्रोग्राम पे, ना आपकी ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ इंप्रूव की गई हैं, ना आप देखो कि फ़ैन एक्सपीरियंस पे बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट किया गया है। तो Glazers ने सिर्फ और सिर्फ डिविडेंड्स निकाला है और जो पैसा इंजेक्ट करने की बात कर रहे हैं और जो पैसा देने की बात कर रहे हैं रूनी, वो हमारा ही पैसा है जो हम रेवेन्यू से जनरेट करते हैं और वही पैसा Glazers ने मैनेजर्स को दिया है।
जोजे मोरिनियो रोते रोते क्लब छोड़ के चला गया कि भाई मुझे सेंटर बैक चाहिए, मुझे सेंटर बैक चाहिए, मुझे सेंटर बैक चाहिए, नहीं मिला। सीडीएम प्लेयर के लिए ओले रोता रह गया कि मुझे सीडीएम प्लेयर चाहिए, नहीं मिला। और वही सेंटर बैक प्लेयर फिर लाके आपने दिया ओले गनर सोल्शायर को। तो ये जो ये जो विशियस साइकिल चली आ रही है जब से सर एलेक्स रिटायर हुए हैं तब से लेकर अब तक सबसे बड़े कल्प्रिट जो रहे हैं वो ग्लेजर्स ही रहे हैं। And there is a reason why Rooney, the entire fan base is asking the Glazers to sell the club. And क्यों हम अभी भी नहीं चाहते कि sir Jim Ratcliffe, the major chunk of United fan base still doesn't want Sir Jim Ratcliffe. या फिर जो एलिट ग्रुप की न्यूज़ आ रही थी, एलिट ग्रुप के बारे में भी एक बड़ी अतरंगी सी खबर आई है कि एलिट ग्रुप पहली बात तो ये है कि मेजॉरिटी स्टेक बाय नहीं करना चाहता, वो सिर्फ माइनॉरिटी स्टेक पर आना चाहते हैं क्योंकि वो एक इन्वेस्टर के तौर पर आ रहे हैं। बताया ये जा रहा है कि अगर वो इन्वेस्टर के तौर पर नहीं भी आते हैं तो भी वो oldtrafford के रीडेवलपमेंट पे पैसा लगाने को तैयार हैं। अब भैया देखो, इतनी कोई बेवकूफ़ पार्टी नहीं बैठी है यहाँ पर कि आप फ्री फंड में पैसा इंजेक्ट करो, यहाँ पर आपको रिटर्न चाहिए है, इसीलिए आप ये सारी हरकतें कर रहे हैं। और एलिट ग्रुप वो ग्रुप है जिसने एसी मिलान को कंगाल करके छोड़ दिया था। एसी मिलान अभी आप देख रहे हो कि जो स्ट्रगल कर रहा है मार्केट में, क्यों वो प्लेयर्स नहीं परचेज कर पाते हाई वैल्यू पे जाके, उसके पीछे एलिट ग्रुप का बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि एलिट ग्रुप ने इनिशियली फंडिंग की और उसके चार पाँच साल के बाद वो जितना अपना इन्वेस्टमेंट था सारा निकाल के विद बेनिफिट और क्लब छोड़ के चले आए। And AC Milan is suffering right now and that is why United fans, और देखो एक और चीज़ है, जो यूके में बैठे जो फैंस हैं उनकी आवाज़ इतनी इंपॉर्टेंट है तो ग्लोबल फैन बेस की भी है, एंड इसीलिए the majority chunk are not in favour of Sir Jim Ratcliffe and they don't want Elite Group anywhere near Manchester take over, या फिर जो अगर स्टेक की बात भी आ रही है तो उस पर भी बिल्कुल भी वो नहीं करना चाहते। अगली अपडेट जो है United के रिलेटेड वो ये है कि mason greenwood के बारे में हम सबको पता है, पिछली, पिछली साल इकतीस जनवरी को mason greenwood पे चार्ज लगाए गए थे, हैरियट रॉबसन ने उनके ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस एंड अदर सारे केसेस लगाए थे जो कि ड्रॉप कर दिए गए हैं अभी recently because of lack of evidence. और कल रात में न्यूज़ ये आ रही है कि Mason Greenwood is soon to be a dad with with his partner. अब वो पार्टनर का नाम डिस्क्लोज नहीं किया गया है, इफ़, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो वायरल हुई थी, उसमें देखकर तो नहीं लग रहा था that the girl he is you know he is with is Harriet Robson, but you never know कि एक साल में, क्योंकि बिल्कुल भी सोशल मीडिया एंगेजमेंट नहीं रहा है दोनों की साइड से, तो you know she might have gained some weight. मैंने तो पहले भी देखा नहीं था तो I, I don't really don't have any idea. लेकिन हाँ, ये जो न्यूज़ आई है इसके बाद फिर पता है समझने वाली बात ये है कि were the charges being dropped because of this same reason और due to lack of evidence, या फिर हैरियट रॉबसन का फैमिली uh, के साथ पैसे को लेकर सेटलमेंट हुआ है, या फिर the Greenwood situation wouldn't have even arised, वो बस एक आउटरेज था हैरियट रॉबसन की तरफ से जो कि बिन बात इतना ज़्यादा बिगड़ गया। अब देखो यहाँ पर मल्टीपल ओपिनियंस होंगे, मल्टीपल आपके आप सिनेरियोज ड्रॉन आउट कर सकते हो इस पूरे पूरे इंसिडेंट से।
न्यूज़ ये आ रही है कि Mason Greenwood is looking to come back to Manchester United as soon as possible. Certain senior figures at the club doesn't want Mason Greenwood. The female, you know, footballers at our club, जो हमारी विमेंस टीम है उसमें बहुत सारी जो फुटबॉलर्स हमारी वो नहीं चाहती कि mason greenwood आए क्लब में वापस, because it would be a negative negative आप कह सकते हो message to the female audience of our club, जो कि बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि देखो इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी वाला सीन तो है, लेकिन उसके साथ साथ ये भी है कि चार्जेस ड्रॉप किए गए हैं, वो गिल्टी प्रूव नहीं किया गया है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी सीन है कि अब अगर ये जो हैरियट रॉबसन वाला केस निकल कर आ रहा है, अगर ये वाकई में लेजिट है, ये ये फैक्चुअल है, तो फिर mason greenwood को वापस आने से कोई रोक नहीं सकता। एक न्यूज़ ये आई थी कि ten hag जो है वो आपके mason greenwood के साथ कॉल पे बात कर चुके हैं। He had a conversation with Mason Greenwood and कहीं ना कहीं Ten Hag thinks that Mason Greenwood को लेकर आना वापस क्लब के लिए सही होगा। अब देखो mason greenwood के आने से आपके पास एक स्ट्राइकर ऑप्शंस ऑप्शन के तौर पर ऐड हो रहा है जो कि काफ़ी वर्सेटाइल है। He can also play as a right winger as well, he can also play as a left winger as well. तो एक बहुत ही वर्सेटाइल प्लेयर है जो कि अभी बहुत यंग है। तो आप कह सकते हो कि भाई United अगर ये पूरा जो जो अभी सिचुएशन चल रही है greenwood के अराउंड, और देखो सोशल मीडिया ट्रायल्स के बेसिस पर किसी प्लेयर को जज नहीं करना चाहिए। सोशल मीडिया पे तो आप मेसी रोनाल्डो को पता नहीं क्या से क्या साबित कर सकते हो। It's just the narrative जो आपको ड्रॉ करना है, और चुटकियों में सोशल मीडिया ड्रिवन एजेंडाज जो हैं वो अपने आप सर्कुलेट होने शुरू हो जाते हैं। यहाँ पर United स्ट्राइकर्स को टारगेट कर रही है। विक्टर osimhen को देखने के लिए United ने अपने चार स्काउट्स भेजे थे। यहाँ पर जो एटलांटा के ट्वेंटी ईयर ओल्ड स्ट्राइकर हैं Hojlund, उनको भी टारगेट कर रही है manchester United. और Hojlund के पीछे सिर्फ United नहीं है, आर्सेनल भी है। और देखो ये जो यंग टैलेंट्स है ना, इनको ही तो स्काउट करना है। आपको बड़े बड़े नाम तो मार्केट में जाकर मिल जाएंगे, लेकिन अब जो जब हम सक्सेसफुल थे एक टाइम पर, तब United इसलिए सक्सेसफुल थी क्योंकि वो बड़े नाम तो अट्रैक्ट करते करते थे, लेकिन उसके साथ साथ जो यंग टैलेंट्स थे उनको भी अपनी तरफ पुल करते थे। चाहे आप rooney की बात करो, चाहे आप रोनाल्डो की बात करो, और बड़े नामों के तौर पर आप चाहे आप रूड वैन निस्टलरॉय की बात करो, या फिर आप आगे चलकर जितने भी प्लेयर्स आपने और साइन किए, चाहे आप विडिच की बात करो, चाहे आप रियो फर्डिनेंड की बात करो, तो ये जो एक आपका रिक्रूटमेंट क्राइटेरिया है वो कहीं ना कहीं अब शेप ले रहा है। एंड देखो जब Glazers जाएंगे, जब कोई नई ओनरशिप आएगी, तो आपको फुटबॉलिंग हेड जो हैं आपके, जो फुटबॉल ब्रेन है आपके, वो चाहिए आपके क्लब में। एंड इसीलिए एडविन वैन डर सार पे मैं बहुत ज़्यादा काउंट कर रहा हूँ कि United need to go after Edwin van der Sar. और देखो यार ये Hojlund वाली न्यूज़ जो आ रही है, विक्टर osimhen वाली न्यूज़ आ रही है, इवन जूड बेलिंगम के बारे में न्यूज़ आ रही है कि United के पास एक आउटसाइड चांस है।
ना me being a United fan, एक जूड बेलिंगम जैसा हाइप्ड अप प्लेयर क्या मुझे क्लब में नहीं चाहिए? बिल्कुल चाहिए, बट क्या मुझे वो प्लेयर डेढ़ सौ मिलियन में चाहिए? ना बहुत सारे लोग कहेंगे कि यार हमारी जेब से थोड़ी ना जा रहा है, डेढ़ सौ मिलियन अगर खर्च कर रहे हैं तो करो। लेकिन फिर आपने ग्लेजर्स ओनरशिप से और कतारी ओनरशिप आते आते या कोई दूसरी ओनरशिप आते आते क्या बदला? आपने सीखा क्या अपनी गलतियों से? आपने पॉगबा के टाइम भी यही गलती की थी, आपने मैगवायर के टाइम भी यही गलती की थी ना। ये ना हाई रिस्क वाला एक रिवॉर्ड हो सकता है आपके लिए कि डेढ़ सौ मिलियन जूड बेलिंगम के बेलिंगम पे उन्नीस बीस साल का प्लेयर है, आने वाले टाइम में अगर वो क्लिक कर गया और वो अपने पोटेंशियल पर खेल गया, सीलिंग हिट कर गया, तो भाई यही डेढ़ सौ मिलियन आपको ढाई सौ मिलियन का दिखेगा फिर। लेकिन अगर यही प्लेयर क्रम्बल कर गया तो डेढ़ सौ मिलियन आपको तीन सौ मिलियन के अराउंड दिखेंगे, ढाई सौ मिलियन के अराउंड दिखेंगे, क्योंकि फिर आप सफ़र करोगे, वेज स्ट्रक्चर भी आपका हैवी होगा, फिर आप मार्केट में जो डेढ़ सौ मिलियन में दो प्लेयर लेकर आ सकते थे, आपका इकलौता प्लेयर आएगा। और आपको पता है कि United को अगले विंडो में जाते में बहुत सारे प्लेयर्स जरूरत पड़ने वाली है, सिर्फ जूड बेलिंगम वो प्लेयर नहीं होने वाले हैं जो कि इकलौते आएंगे क्लब के अंदर अगर आते हैं तो। पहली बात तो United के I don't think United have a chance, क्योंकि बहुत सारी और टीमें हैं। मैन सिटी एक प्रोबेबल क्लब है जहां पर मैं जूड बेलिंगम को एंड होता देख सकता हूँ, क्योंकि मैड्रिड भी ऐसा क्लब नहीं है जो कि जूड बेलिंगम के लिए डेढ़ सौ मिलियन खर्च करे। देखो रियलिस्टिक प्राइस अगर आप पूछो जूड बेलिंगम का जो क्लब्स खर्च करने को तैयार होंगे तो that would be around ninety two you know hundred million, not more than that. और डेढ़ सौ मिलियन तो भाई किसी दशा और दिशा में नहीं होने वाला खर्च। But that just me, that's my opinion. आप बता सकते हो अपने ओपिनियन इस पूरे rooney वाले टॉपिक पे, greenwood वाले टॉपिक पे, एंड ये जो आप देख रहे हो बाकी जो न्यूज़ आपके सामने आ रही है उन पर आपका की रा-, क्या राय है, तो बताइए, शेयर कीजिए अपने opinions and don't forget to like this video और शेयर करो अपने और फ्रेंड्स के साथ जो कि फुटबॉलिंग न्यूज़ सुनना चाहते हैं या फिर United के बारे में काफ़ी पैशनेट हैं या फिर अदर क्लब्स के बारे में भी जानना चाहते हैं। With that I take leave, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, sayonara, and as always will always keep the red flag flying high as Manchester United will never die.